नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो में आज निफ्टी का वीकली एनालिसिस करेंगे। ये वीक में निफ्टी का मोमेंटम कहाँ पे हो सकता है और जो भी Q4 का रिजल्ट्स आने वाले हैं ये वीक में उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। हमारे Telegram channel subscribers Berger Paints stock के बारे में मुझे व्हाट्सएप पे टेलीग्राम पे मैसेज करे थे, तो इसके बारे में भी हम आज चर्चा करेंगे। सबको मार्केट बेरिश लग रहा है, मार्केट नीचे जा सकता है बोल के सबको है, ये दिमाग में है। लेकिन दोस्तों आपको मैं दो तीन स्टेप्स के बारे में बताऊँगा मार्केट का दिशा कहाँ पे ये वीक में हो सकता है। आप वीडियो को अंत तक देखिए, थोड़ा ये वीडियो थोड़ा लंबा रहेगा क्योंकि मैं काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें लाके मैं आपको समझाने के लिए कोशिश करता हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना करें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। आपके लाइक कमेंट शेयर से मुझे मोटिवेशन मिलता है। ये एक फेवर मेरे लिए कीजिए, मैं आपको रिटर्न में बहुत सारे फेवर्स करता हूँ आपके लिए। हर दिन मैं एक नया इंटरेस्टिंग लर्निंग वीडियो लाने के लिए 100% कोशिश करता हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आपको पहले ही बोला हूँ, सबको मार्केट बेरिश लग रहा है तो इसका मतलब मार्केट नीचे न जा नहीं सकता, ये आपको माइंड में रखना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों सबको अगर मार्केट बेरिश है तो अगर मार्केट वही दिशा में मूव करा तो नुकसान किसी का भी नहीं होगा। इसीलिए दोस्तों ये लॉजिक को आप माइंड में रखिए, मार्केट इतना इजीली नीचे जा नहीं सकता। लास्ट वीक के एनालिसिस वीडियो में मैं आपको 9390 का रेजिस्टेंस दिया था और जो थर्सडे के दिन, फ्राइडे के दिन, वेडनेसडे के दिन जो वीडियोस है उसमें मैं आपको 9120 जो है वो सपोर्ट दिया हूँ। और आपने देखा है मार्केट का मोमेंटम जो है इसकी इसी के बीच में था, लेकिन दोस्तों वहाँ पे 9050 का भी टच हुआ मार्केट ने। मैं आपको वो टेलीग्राम चैनल पे हर बार बोलते आया हूँ, तो वीडियो में मार्केट का जो लाइव मार्केट का प्रेडिक्शन है वो बोल नहीं सकते। तो इसीलिए दोस्तों जो भी टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं है अभी तक वो जा, जाके ज्वाइन हो जाइए, ताकि मैं आपके लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस और, और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपके लिए दे सकूँ। दोस्तों यहाँ पे मैं एक बॉक्स प्लॉट किया हूँ, इससे आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज में है और हम निफ्टी को या फिर दूसरे स्टॉक्स को भी दो तीन टाइम फ्रेम में देखना पसंद करते हैं। ये आपको पता है, जो भी चैनल से जुड़े हुए हैं वो लोगों को पता है मेरे वीडियोस में एक ही स्टॉक या फिर इंडेक्स भी रहने दीजिए, मैं उसको तीन चार टाइम फ्रेम में तीन चार अलग सेटअप्स में देखना पसंद करता हूँ। तो हम दूसरा सेटअप में भी जाते हैं। ये सेटअप पे तो हमको क्लियरली एक कंसोलिडेशन फेज दिख रहा है, तो हम दूसरा सेटअप पे भी जाके एक बार देखते हैं वहाँ पे क्या हो रहा है। दोस्तों ये ग्राफ को प्रॉपरली देखिए, कुछ दिन पहले, कुछ दिन से मैं ये रेजिस्टेंस देते आया हूँ 9390। आपको टेलीग्राम चैनल पे वीडियोस पे भी बोलते आया हूँ रेगुलरली 9390 जो है वो रेजिस्टेंस है। जब मार्केट नीचे आया है उसके तब से मैं बोलते आया हूँ। उसके बाद जो सपोर्ट था 9260 था, उसके बाद जो अभी लास्ट वीक का है वो 9120 था, और अभी जो फ्राइडे का मूव था उसका सपोर्ट जो है वो 9037 था। और मैंने खुद जो फ्यूचर्स का लिया हूँ, अ, शॉर्टिंग पोजीशन वो 9065 पे क्लोज किया हूँ, आपको मैं स्क्रीनशॉट भी शेयर किया था। और दोस्तों ये जो अभी आने वाला है वीक में, अगर मार्केट बियरिश थोड़ा बनता है तो जो सपोर्ट है एक दिन के लिए भी अगर बने तो जो सपोर्ट है तो ये लेवल पे मुझे लग रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं 8890। एक बार मेरे बातों पे ध्यान दीजिए दोस्तों, मार्केट ये लेवल को ब्रेक करके ऊपर गया है और फेक ब्रेकआउट था, उसके बाद जो है मार्केट वापस नीचे की साइड आया है। और जब मार्केट नीचे आया है, मैं ये लेवल पे आपको बोला हूँ 9390 जो है वो रेजिस्टेंस हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं वापस एक फेक ब्रेकआउट यहाँ पे दिया था, मार्केट यहाँ से नीचे आया है। और इसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे वापस देखिए कैसा रेजिस्टेंस आपको यहाँ पे लेते हुए दिख रहा है 9260। और इसके बाद जो है दोस्तों वापस यहाँ पे देखिए जो 9120 के पास से मार्केट जब रिट्रेस किया है 9260 तक वापस गया है। उसके बाद यहाँ पे वापस रेजिस्टेंस लेके वापस मार्केट नीचे आया है और यहाँ पे वापस यह, ये सपोर्ट लिया है 9037 के पास, 9050 आप समझ सकते हैं। यहाँ से वापस मार्केट ने यहाँ तक गया है। उसके बाद जो है दोस्तों वापस इसका रेजिस्टेंस लेते हुए आपको दिख रहा है। आप एक बार ध्यान से देखिए, वापस एक बार ये वीडियो को प्ले कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। मार्केट जब पहले यहाँ पे था, यहाँ से मार्केट यहाँ तक आके रेजिस्टेंस लेके वापस नीचे आया है। उसके बाद मार्केट यहाँ से वापस यहाँ गया है और यहाँ भी रेजिस्टेंस लेके वापस मार्केट इसी जोन के अंदर आया है और यहाँ पे सपोर्ट लेके यहाँ तक जाके वापस ये नीचे जाने के लिए ही कोशिश कर रहा है। दोस्तों ये जो टाइम फ्रेम है इसमें हमको एक निफ्टी का जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है वो कहाँ से कहाँ शिफ्ट हो रहे हैं हमको क्लियरली समझ में आ रहा है। तो एक टाइम फ्रेम पे हम डिपेंड नहीं हो सकते और जो पहले हम देखे थे वहाँ पे कंसोलिडेशन दिख रहा है और यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम में ये नीचे जाते हुए हमको दिख रहा है। तो ऐसा एक एक टाइम फ्रेम में हमको क्या-क्या मिल रहे हैं वो सब हम देखना पड़ेगा और जो भी मेजॉरिटी टाइम फ्रेम्स क्या बोल रहे हो तो हम उसके ऊपर जाना पड़ेगा।
और ये ग्राफ को देखिए दोस्तों, ये वन डे का वन डे का टाइम फ्रेम है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने पहला आपको दिखाया हूँ जो बॉक्स है उसका ही है सेम जो कैंडल्स। यहाँ पे आप देखिए जब भी मार्केट 9000 के आसपास में जा रहा है वहाँ पे प्राइस रिजेक्शन आ रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कैंडल पे और ये कैंडल पे भी देख सकते हैं, और जो फ्राइडे का कैंडल था वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं price rejection at lower levels. मैंने कैंडल स्टिक पैटर्न्स में प्राइस रिजेक्शन का बताया हूँ, एक बार कैंडल स्टिक पैटर्न को आप देखिए आपको समझ में आ जाएगा। वहाँ पे अगर मार्केट जो प्राइस रिजेक्शन हायर लेवल में आए तो क्या होता है, लोअर लेवल्स में आए तो क्या होता है, वहाँ पे मैं एक्सप्लेन किया हूँ, तो एक बार वहाँ पे जाके देखिए। तो हमको यहाँ पे प्राइस रिजेक्शन जो है वो लोअर लेवल लोअर लेवल में हमको दिख रहा है। और ये कैंडल्स को देखिए दोस्तों, यहाँ पे प्राइस रिजेक्शन जो है वो हायर लेवल्स में आपको दिख रहा है। ये कैंडल में देखिए, ये कैंडल में भी देखिए, प्राइस रिजेक्शन जो है वो हायर लेवल्स में आपको क्लियरली दिख रहा है। मतलब इसका मतलब है 9000 जो 390 का रेसिस्टेंस है और 9120 का जो है, इसके बीच में मार्केट रेसिस्टेंस और सपोर्ट लेते हुए हमको दिख रहा है। आपको नॉर्मल बात में समझाना बोले तो सिंपली कंसोलिडेशन फेज में हम प्रेजेंटली है। तो दोस्तों जो मैं यहाँ पे प्लॉट किया हूँ आपके स्क्रीन पे भी ये सेव करके रखिए और ऑब्जर्व कीजिए मार्केट कहाँ पे मूवमेंट हो रहा है। दोस्तों एक दिन का टाइम फ्रेम में आपको इंट्राडे के लिए उतना ज़्यादा मोमेंटम नहीं दिखेगा, मतलब जो मेरा मतलब है वो उतना आपको क्लियरली एक कैंडल से समझ में नहीं आएगा। तो आप थोड़ा छोटा टाइम फ्रेम में देखने के लिए कोशिश कीजिए और वन आवर के टाइम फ्रेम में भी देखिए, उसके बाद जो है वो आप पंद्रह मिनट भी देख सकते हैं, पाँच मिनट भी देख सकते हैं। ये जो स्ट्रैटेजी है दोस्तों, जो वन आवर का टाइम फ्रेम का स्ट्रैटेजी है, ये बदलते रहता है। अभी जो करंट मार्केट सिचुएशन है मैं ये यूज़ कर रहा हूँ, उसके बाद दूसरा भी अगले फ्यूचर में आएगा। तो एक सेटअप के ऊपर ही मैं कभी भी डिपेंड नहीं होता हूँ। तो अब ये जो लेवल्स है दोस्तों, इसको प्लॉट कीजिए अपनी स्क्रीन में और ऑब्जर्व कीजिए। ये जो कैंडल्स जो लास्ट बना है, बने हैं फ्राइडे के दिन, इसको ऑब्जर्व कीजिए क्या जो कल मंडे क्या होने वाला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट ये जो ट्रेंड लाइन है इसके नीचे अगर ट्रेड होते हुए आपको दिखा तो, तो जो सपोर्ट लेवल है मैं आपको वो दिया हूँ, तो इसको प्लॉट करके आप एनालाइज कीजिए। दोस्तों अगर हम ऑप्शन चेन का एनालिसिस ये वीक के लिए किए तो यहाँ पे देखिए 9500 के पास आपको जो सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पे दिख रहा है 17 लाख का, और जो सपोर्ट लेवल है वो 9000 के पास आपको दिख रहा है। 9000 9 लाख का सपोर्ट यहाँ पे देख सकते हैं। यही सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पे बिल्ड हुआ है। तो ऑप्शन चेन से भी हमको एक कंसोलिडेशन फेस दिख रहा है 9500 के पास और 9000 जो स्ट्राइक प्राइस है उसके पास। तो इसके बीच में मार्केट रह सकता है बोल के हमको ये सेटअप पे समझ में आ रहा है। तो ये था ये वीक का एनालिसिस। अब हम मंथली ऑप्शन चेन भी एक बार देखते हैं वहाँ पे क्या हो रहा है।
आप अगर 9000 का पुट ऑप्शन के स्ट्राइक प्राइस को ऑब्जर्व करें तो यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट देखने के लिए मिले, मिलेगा और उसके बाद जो कॉल साइड पे आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंगली दस हज़ार के पास आप, आपको देखने के लिए मिलेगा। तो मार्केट एक कंसोलिडेशन फेस में है दोस्तों। यहाँ पे जो है कॉल का सेलिंग हो रहा है, यहाँ पे जो है पुट का बाइंग हो रहा है। ये वीक के लिए तो मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज दिख रहा है, लेकिन दोस्तों जो मंथली अगर ऑप्शन चेन देखे तो यहाँ पे हमको बियरिश दिख रहा है। मतलब यहाँ पे देखिए आप एक बार जो यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट है आपको ये लेवल्स में भी देखने के लिए मिलेगा। मतलब यहाँ से ये 9000 स्ट्राइक प्राइस से नीचे बिल्ड होते हुए हमको नजर आ रहा है। तो जो मैं आपको दिया हूँ 8890 वो एक बार आप ऑब्जर्व कर सकते हैं, वहाँ पे सपोर्ट लेने के लिए चांसेस है। तो दोस्तों हम जो भी अभी तक एनालिसिस किए हैं, मार्केट बियरिश से कंसोलिडेशन मोड में हमको दिख रहा है, थोड़ा नीचे जा सकता है, लेकिन दोस्तों वो वापस मार्केट रिवर्सल हो सकता है वहाँ से, क्योंकि मैं आपको इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी का भी एक वीडियो शेयर किया हूँ कल, उसको एक बार जाके देखिए, वो स्ट्रैटेजी भी आप अप्लाई कीजिए। जो भी ऑप्शन में ट्रेड करते हैं उनको ये बहुत काम आता है। जब भी ऑप्शंस जो भी मैं वैल्यूज़ कल वो वीडियो में दिया हूँ वहाँ पे अगर मार्केट आया तो मार्केट रिवर्सल हो सकता है, आइदर आप जो आप आइदर अप साइड रहने दीजिए या फिर डाउन साइड रहने दीजिए। तो वो आईवी का वीडियो जो है वो हंड्रेड परसेंट देखिए और जो वैल्यूज़ है उसको नोट कीजिए। तो आप अगर F I I D I activity देखें तो यहाँ पे कुछ आपको बाई नहीं दिख रहा। ये जो अमाउंट आपको दिख रहा है दोस्तों ग्रीन में, वो है एच यू एल का स्टॉक जो परचेजिंग किए थे वो लोग, उसका है। तो उसके अलावा आपको कुछ बाइंग नहीं दिख रहा। डी I S के द्वारा तो आप देख सकते हैं थोड़ा बाइंग। अगर फ्यूचर एंड ऑप्शंस में आप देखें तो इंडेक्स में फ्यूचर्स में सेलिंग चालू है और ऑप्शंस में जो है वो बाइंग है। स्टॉक्स में देखें तो सेलिंग चालू है फ्यूचर्स में, और स्टॉक ऑप्शंस में देखें तो भी सेलिंग चालू है एफ I S द्वारा। तो इसका मतलब है दोस्तों मार्केट ऊपर जाने के लिए नहीं दिख रहा, नीचे जाने के लिए भी नहीं दिख रहा, जस्ट कंसोलिडेशन है दोस्तों और थोड़ा बेयरिश सेंटीमेंट है। मार्केट तो इतना नीचे जा नहीं सकता, फॉल ज़्यादा बड़ा नहीं हो सकता, छोटा हो सकता है, वो भी रिवर्सल के साथ। तो दोस्तों अब हम BERGER PAINT STOCK के बारे में बात करते हैं। ये स्टॉक जो है दोस्तों यहाँ से रिवर्स किया है, 550 तक गया है, वहाँ से मार्केट नीचे आया है, सॉरी स्टॉक जो है वो नीचे आया है और जो लेवल पे मार्क स्टॉक जो है ब्रेकआउट दिया है, आप यहाँ पे भी कंसोलिडेशन देख सकते हैं और यहाँ भी वही जो प्राइस पॉइंट है वहाँ ही कंसोलिडेशन देख सकते हैं। कंसोलिडेशन फेस में ही आपको दोबारा कंसोलिडेशन देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों अब हम वो स्टॉक के ऊपर कुछ डिसीजन लेने के लिए पहले हम इसका डिलीवरी परसेंटेज एक बार देखते हैं। आप यहाँ पे देखिए, जब मार्केट जब स्टॉक है 450 के आसपास के लेवल पे आता है, वहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज जो है वो अचानक इंक्रीज होता है। आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं, जब मार्केट ने 450 के आसपास में आता है तब डिलीवरी परसेंटेज जो है वो इंक्रीज होता है। और यहाँ पे भी आप देखिए 450 के आसपास में जो ओपन प्राइस, हाई प्राइस, आप क्लियरली देखिए जो ओपन प्राइस, हाई प्राइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रीवियस क्लोज और जब मार्केट लो लगाया है, और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये स्टॉक में 450 जो है वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमको दिख रहा है। तो हम अगर ये स्टॉक में कुछ पोजीशन बनाने के लिए सोच रहे हैं तो जो अगर 450 को ब्रेक नहीं कर रहा तो 100% हम इसमें बाइंग कर सकते हैं। और यहाँ पे ये डिलीवरी परसेंटेज से हमको ये पता लग रहा कि मार्केट जब 450 के पास आ रहा है स्टॉक तो वहाँ पे बाइंग चालू हो रहा है। हम माइन्यूट एनालिसिस करें तो हमको ये दिख रहा है। तो सिंपल यही बात है दोस्तों, जब भी मार्केट 450 के पास में आ रहा है, बाइंग डिलीवरी बेस्ड बाइंग हो रहा है, तो मैं भी इंटरेस्टेड हूँ ये स्टॉक में, मैं भी इसको ट्रैक करता हूँ। मैं एच यू एल के ऊपर और इसके ऊपर बुलिश हूँ, तो मैं भी ये स्टॉक में कुछ पोजीशन बनाने के लिए सोचता हूँ। अब हम दूसरा टाइम फ्रेम में ये स्टॉक को देखते हैं वहाँ पे क्या हो रहा है। दोस्तों मैं पहले ही बोला हूँ, मैं कोई भी स्टॉक रहने दीजिए, इंडेक्स रहने दीजिए, एक ही टाइम फ्रेम में मैं देखता नहीं। अगर आप स्टॉक को, BERGER PAINTS को आप यहाँ पे देखें तो एक इंटरेस्टिंग बात हमको दिख रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंसोलिडेशन फेज क्लियरली हमको दिख रहा है। मार्केट जब 450 के पास में आ रहा है तो बाइंग शुरू हो रहा है, और जब 470 के पास आ रहा है सेलिंग शुरू हो रहा है। तो हम कुछ पोजीशन बनाने के लिए ये जो लेवल्स है दोस्तों, इसका ब्रेकआउट का हम इंतज़ार करना पड़ेगा। ब्रेकआउट का मतलब ये है दोस्तों, एक कैंडल, फुल कैंडल इसके ऊपर बनना चाहिए। आप कहीं भी आप यहाँ पे देख नहीं सकते, ये भी कैंडल जो है ये ब्रेकआउट नहीं बोल सकते दोस्तों, क्योंकि जो कैंडल है ये इसके ऊपर ब्रेकआउट लेवल के ऊपर बना नहीं, तो हम इसको यहाँ पे बाइंग नहीं कर सकते। तो ये चैनल जो है इसको हम ट्रैक करना पड़ेगा। मार्केट अगर इसको रेस्पेक्ट करके इसके अंदर ही रहता है तभी भी हम यहाँ पे जब मार्केट आता है सेलिंग कर सकते हैं, जब मार्केट यहाँ पे आता है तब हम बाइंग कर सकते हैं। पोजीशन बनाने के लिए तो एक लॉन्ग पोजीशन बना के बनाने के लिए तो एक फुल प्रॉपर कैंडल ग्रीन या फिर रेड कैंडल इसके ऊपर बन, बनना पड़ेगा, तभी हम either short position either long position ले सकते हैं। ये जो स्टॉक हमको क्लियरली एक चैनल के अंदर दिख रहा है, आप एक बार वन आवर के टाइम फ्रेम में इसको ट्रैक करते रहिए। अगर मेरा स्ट्रैटेजी चेंज होता है, मतलब अभी जो वन आवर के स्ट्रैटेजी मैं यूज़ कर रहा हूँ, फाइव मिनट का कैंडल जो पैटर्न मैं यूज़ कर रहा हूँ, अगर वो स्ट्रैटेजी चेंज होता है मैं आपको मेरे वीडियोस के द्वारा बताऊंगा। अभी जो स्ट्रैटेजी है वो है वन आवर टाइम फ्रेम।
आपको पोजीशन बनाना है तो ये वन आवर के टाइम फ्रेम में ये स्टॉक को ट्रैक कीजिए। दोस्तों, मैं कभी भी माइन्यूट एनालिसिस करने के लिए पसंद करता हूँ। आप ये कैंडल को देखिए, जो ये कैंडल है ये सात मई का कैंडल है और ये जो कैंडल है वो वॉल्यूम सपोर्टेड रेड कैंडल यहाँ पे हमको दिख रहा होगा। तो अगर ये जो कैंडल बना है और जो सेलिंग आया है वो डिलीवरी बेस्ड सेलिंग या फिर नॉर्मल जो इंट्राडे सेलिंग था वो भी हम एक बार देखते हैं। तो दोस्तों, आप एक बार सात मई का कैंडल ये जो डेट है यहाँ पे देखिए और जो डिलीवरी परसेंटेज है दोस्तों ये भी कम है, तो इसका मतलब है वहाँ पे जस्ट इंट्राडे सेलिंग आया है बोल के हम समझ सकते हैं। इसके लिए हमको कुछ चिंता की बात नहीं होना चाहिए। तो हमको ये पोजीशन बनाना है तो वो चैनल का ब्रेकआउट्स के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। दोस्तों, अब हम आ, कुछ रिजल्ट्स के बारे में हम बात करेंगे। जो ये वीक में रिजल्ट्स आने वाले हैं वो बजाज स्टॉक्स के द्वारा आने वाले हैं। बजाज फाइनेंस ट्यूसडे के दिन, बजाज ऑटो वेनसडे के दिन, बजाज फिनसर्व जो है वो थर्सडे के दिन उनके रिजल्ट्स जो है वो अनाउंस करते हैं। और उसके साथ साथ कुछ मिड कैप के भी स्टॉक्स है। दोस्तों, ये सभी बातों में और एक बात निकल के आ रहा है, वो है यूएस और चाइना का ट्रेड टेंशन। ये वापस शुरू हो रहा है। अगर ये वापस शुरू होता है तो मार्केट को ये बुरी खबर है और मार्केट इसके लिए रिएक्ट होता है, तो ये भी आप ध्यान रखिए। दोस्तों, मैं हर वीडियो में बोलते रहता हूँ वीकली एनालिसिस में, अगर मार्केट में कुछ न्यूज़ आया तो टेक्निकल एनालिसिस वहाँ पे काम नहीं करेगा और वहाँ पे कुछ लेवल्स भी कोई भी बोल नहीं सकते हैं, तो इसका ध्यान आप रखना पड़ेगा। दोस्तों, मैं कल एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, ये जो वीडियो है इसको एक बार देखिए, आपको मार्केट रिवर्सल के बारे में समझ में आ जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ जो भी पॉइंट्स है वो सारा कवर किया हूँ। दोस्तों, मैं आपको एक क्लैरिटी देना चाहूँगा, इसमें मैं फ्यूचर्स का एनालिसिस नहीं किया हूँ, ये बात को आप ध्यान में रखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। टेलीग्राम और ट्विटर अकाउंट लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके फॉलो हो सकते हैं। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना करें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है आपके ऐप में या फिर ईमेल के द्वारा। Thank you.